Hello everyone, welcome back to Pranshu and mamma. आज हम न्यू ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए सिंपल सी डाइट चार्ट लेकर आए हैं। अगर मदर अपना ध्यान दो महीने तक, डिलीवरी के दो महीने तक अपना अच्छे से ध्यान रखती है, खासकर अपनी डाइट का अच्छे से ध्यान रखती है, तो उसकी बॉडी दो महीनों में अच्छे से रिकवर हो जाती है, उनकी इम्यूनिटी पावर अच्छे से बढ़ जाती है। तो ये दो महीने शुरुआत के, डिलीवरी के शुरू, डिलीवरी के बाद शुरुआत के दो महीने मदर के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। इन दो महीनों में मदर को अपना ख़ास ख्याल रखने की ज़रूरत होती है। अगर इन दो महीनों में आपने अपने खाने पीने पर अच्छे से कंट्रोल किया, मतलब कि सही डाइट ली, सही न्यूट्रिएंट वाली डाइट ली है, तो आपकी बॉडी हर रोगों से, बहुत सारे रोगों से लड़ने के लिए तैयार रहेगी। और वहीं अगर आपने अपना ध्यान अच्छे से नहीं रखा, सही डाइट नहीं ली है, अच्छी न्यूट्रिएंट नहीं ली है, तो आपकी बॉडी में बहुत सारे रोग आने के आने के लिए, बहुत सारी बीमारी आने के लिए तैयार रहेंगी। सो, आपको इन दो महीनों में अपने आप को और अपने बेबी को बहुत अच्छे से संभालना है। आपको बहुत अच्छी न्यूट्रिएंट वाली डाइट लेने की बहुत ज़रूरत है। इस वीडियो में जानेंगे कि आप अपनी डाइट में क्या-क्या ध्यान रख सकती हैं जिससे आपकी इम्यूनिटी पावर बूस्ट होगी, आपकी बॉडी अच्छे से रिकवर होगी, क्योंकि अभी आपकी बॉडी को रिकवर होने की बहुत ज़रूरत है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है न्यू मदर के साथ कि वो अपने खाने पीने में बिल्कुल ध्यान नहीं रखती मदर बनने के बाद, और उनके खाने के टाइम में बहुत ज़्यादा गैप होता है। ये गैप आपको जब आप ब्रेस्ट फीडिंग दे रही हैं बेबी को, तब आपको खाने पीने के टाइम में बहुत ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। आपको दो से तीन घंटे के अंदर कुछ ना कुछ लेने की ज़रूरत रहती है। अभी हम आपको एक डाइट बताने वाले हैं कि आप क्या-क्या ले सकती हैं। तो सबसे पहले जब आप सुबह अर्ली मॉर्निंग सिक्स ए एम को उठती हैं, सबसे पहले आपको दो ग्लास गुनगुना पानी ज़रूर पीना है, हर दिन पीना है। अगर आप दो ग्लास नहीं पी सकते तो कम से कम एक ग्लास गुनगुना पानी ज़रूर लीजिए। इसके बाद छः से सात बादाम जो आप रात को पानी में भिगो कर रखेंगी, रात को भिगोए हुए बादाम छः से सात और उसके साथ दो खजूर आपको ये सुबह ज़रूर लेना है हर दिन, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग के लिए बादाम और एक खजूर बहुत अच्छे होते हैं। इसके बाद आप अगर चाय की एडिक्ट हैं तो आप चाय ले सकते हैं। चाय के बाद आप गोंद के लड्डू या आपके यहाँ आपके घर में जो भी डिलीवरी के बाद खाए जाने वाले लड्डू बनाए जाते हैं वो लड्डू आप ले सकती हैं। एक गिलास गर्म दूध ले सकती हैं। इसके बाद ब्रेकफास्ट में आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। आपको ब्रेकफास्ट बहुत अच्छी न्यूट्रिएंट वाली करने हैं। ब्रेकफास्ट में आपको प्रो ऐसा ब्रेकफास्ट लेना है जिसमें प्रोटीन और बहुत सारे न्यूट्रिएंट हों। नाश्ता में आप रोटी सब्जी ले सकती हैं। अगर आपको रोटी सब्जी नहीं लेनी, आप हर दिन अलग अलग चीज़ें ट्राई कर सकती हैं। जैसे एक दिन रोटी सब्जी ले लिए, दूसरे दिन दलिया, फिर किसी दिन ओट्स, पोहा, उपमा, इनमें आप अच्छे से सब्जियां कट करके मिलाइए और इन्हें खाइए। इनसे ओट्स, पोहा, दलिया, इनसे दूध की प्रोडक्ट दूध का प्रोडक्शन भी बहुत अच्छा होता है। खासकर दलिया ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए बहुत अच्छा है। दलिया में फाइबर भी होता है और प्रोटीन भी होता है। बहुत अच्छे न्यूट्रिएंट दलिया में होते हैं। आप चाहें तो नमकीन दलिया बनाकर खा सकती हैं और अगर आप चाहें तो दलिया की खीर भी बहुत अच्छी मानी जाती है ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए। ब्रेस्ट फीडिंग मदर अगर दलिया की खीर खाती है तो उससे दूध की सप्लाई बहुत अच्छी बढ़ती है, दूध का फ्लो बढ़ता है। अगर आपको नहीं पता कि दलिया की खीर कैसे बनती है, आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी दलिया की खीर कैसे बनाई जाती है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो नाश्ते में आप अंडा भी ले सकते हैं। इन सब के साथ साथ आप दूध से बनी हुई चीज़ें भी ले सकते हैं, पनीर और बहुत सारी चीज़ें अपने नाश्ते में ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आप दो दो घंटे बाद आपको कुछ एक और स्नैक लेना चाहिए। स्नैक में आप एक सीजनल फ्रूट्स ले सकती हैं। कोई भी जो सीज़न के हिसाब से जो भी फ्रूट आ रहा है वो वो फ्रूट आप ज़रूर लीजिए, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए फ्रूट और वेजिटेबल बहुत ज़रूरी है। अगर आप फ्रूट नहीं लेना चाहती तो फ्रूट का जूस लीजिए, लेकिन कोई ना कोई एक फ्रूट लेना आपको बहुत ज़रूरी है। हर दिन एक फ्रूट आपको ज़रूर लेना चाहिए। उसके बाद डेढ़ बजे आपका लंच में अच्छी वैरायटी होनी चाहिए। खाने में आपके लंच में बहुत सारी वैरायटी होनी चाहिए। आपको अपनी बॉडी की अच्छी रिकवरी के लिए और बच्चे की अच्छी ग्रोथ चाहिए तो आपको अपने लंच में वैरायटी रखनी पड़ेगी। दाल, चावल, रोटी, सब्जी। दाल और सब्जी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। रोटी चावल भी बहुत ज़रूरी है। इसके साथ आप सलाद में गाजर और चुकंदर लेना ना भूलें। शाम को चार बजे आप चाय ले सकते हैं या फिर मेथी के लड्डू या गोंद के लड्डू ले सकते हैं। इसके बाद आप डिनर में रोटी सब्जी लीजिए और आप चाहें तो दाल भी ले सकते हैं। डिनर के बाद आपको एक से डेढ़ घंटे के बाद एक गिलास गर्म हल्दी वाला दूध ज़रूर लेना चाहिए। इससे आपकी बॉडी अच्छी रिकवर होगी, आपकी इम्यूनिटी पावर बूस्ट होगी। आपको हर दिन डिनर के बाद एक गिलास गर्म दूध उसमें हल्दी मिलाकर ज़रूर पीना चाहिए। इससे आपकी बॉडी की रिकवरी अच्छे से हो जाएगी और इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी। ये बच्चे के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये एक सिंपल सी डाइट चार्ट है ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए। आप इसे ज़रूर फॉलो करें और इससे आपका ब्रेस्ट मिल्क की सप्लाई ज़रूर बढ़ेगी।